बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे।
क्या कर रही हो?
मैंने अभी करा ना हाय, तो कह रही है हाय।
मिट्टू को हाय।
हाय।
आपने मिट्टू को बच्चों, मिट्टू खाना खाया? मिट्टू अन्न पिया आपने?
अन पीना है अन अन पिया अन
आप मिट्टू मिट्टू अन्न पिया? मिट्टू को पूछो मिट्टू खाना खाया? जल्दी से पूछो मिट्टू को, <clears throat> जल्दी से पूछो।
मन्नू हाय।
हाय। <laughs> जब कोई आवाज़ देता है तो क्या बोलते हैं?
हाय।
मनिया, जब कोई आवाज़ देता है तो क्या बोलते हैं? जी। क्या बोलते हैं? जब कोई आवाज़ देता है तो क्या बोलते हैं? जी। क्या बोलते हैं? जब कोई आवाज़ देता है तो आई
हाय।
ये।
मन्नू हाय। मन्नू हाय कर दो हाय। हाय।
जी हम भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक। जी सुबह का आगाज़ हो चुका था और आपको पता है यहाँ पे मनिया जो है ना, देखिए मिट्ठू से हाई कर रही हैं, मिट्ठू से बातें कर रही हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह रोज़ाना ना ये एक वर्ड सीखती हैं। कल मैंने इनको सिखाया था कि जब कोई आवाज़ देता है तो क्या कहते हैं, तो इन्होंने मुझे बाकायदा तौर पे मुँह से अल्फाज अदा करके बताया जी। जब कोई आवाज़ देता है तो हमें क्या कहते हैं? जी कहते हैं। तो सबके सामने इन्होंने बोला। आज इन्होंने ये वर्ड सीख लिया है हाय। तो बस यहाँ पे रोज़ाना बच्चों की ग्रोथ इसी तरह से होती है कि रोज़ाना कोई ना कोई वर्ड सीखते हैं। एक साल के बाद तो तकरीबन बच्चे छोटा थोड़ा थोड़ा सा बोलने लग जाते हैं। कोई कोई बच्चे नौ दस माह में भी बातें करने लग जाते हैं। बाकी ये कि कुछ बच्चे लेट भी बोलते हैं, तो पेरेंट्स परेशान ना हो या करें, कोई मसले वाली बात नहीं है। अगर किसी के बच्चे कम नहीं बोलते हैं तो वो मैं आपको एक यहाँ पे बहुत मज़े की ट्रिक बताती हूँ, आपके बच्चे far far बोलने लगेंगे। तो ट्रिक ये है कि जब भी आप आटा गूँधें ना, आटा गूंदते हैं हम तो उसका पानी बच जाता है ना, तो वो एक दो चम्मच बच्चे को पिला दें पानी, रोज़ाना दो चम्मच पिला दें। आपका बच्चा इतना बोलने लगेगा कि आप खुद जो है ना सर पकड़ के बैठे होंगे कुछ दिन बाद कि क्या टोटका बता दिया सबा ने। तो आप ज़रूर अमल कीजिएगा, ये वाला टोटका आजमौदा टोटका है और जित जिसने भी ट्राई किया है ना <laughs> उनके बच्चे माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बोलते हैं। क्योंकि बाज़ बच्चे मैंने देखा है तकरीबन तीन साढ़े तीन साल की उम्र में भी बोलना नहीं सीखते हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छी ट्रिक मैंने बताई है आपको, तो उम्मीद है आपका ये टोटका ज़रूर काम करेगा। मुझे तो बड़ा असर करा है ये टोटका। तो ख़ैर यहाँ पे बस मैं बनाने लगी थी जी shami kabab की तैयारी हो रही थी। तो यहाँ मैंने एक पाव गोश्त ले लिया था, क्योंकि मेरी फैमिली छोटी है तो मैं कम ही मतलब बनाती हूँ, फिर मैं फ़्रेश फ्रेश बनाती रहती हूँ ताकि क्योंकि ज़्यादा दिन तक बना के नहीं रखती हूँ। मुश्किल एक तकरीबन अगर मैं बनाती हूँ ना shami kabab तो मैं दस दिन के लिए फ्रीज़र करती हूँ, उसके बाद अगर ख़त्म हो जाते हैं तो मैं दस दिन बाद दोबारा बना लेती हूँ। लेकिन मैं ज़्यादा फ्रिज फ्रिज क्या फ्रिज में रखा हुआ ना मील वगैरह अपने बच्चों को नहीं देती हूँ, ना मैं ख़ुद खाती हूँ, ना अपने हस्बैंड को, ना अपनी फैमिली को देती हूँ। तो बस यहाँ पर जो है shami kabab की तैयारी हो रही थी, तो यहाँ मैंने साबुत मिर्चें, नमक और अदरक डाल के जो है ना कबाब गोश्त चढ़ा दिया था। जब मेरा गोश्त हाफ डन हो गया ना तो फिर मैंने उसके अंदर दाल ऐड कर दी। अच्छा, दाल को मैं उसी टाइम भिगो देती हूँ जब मैं गोश्त चढ़ा रही होती हूँ जब कबाब का, क्योंकि दाल को तकरीबन तीन से चार घंटे में ज़रूर भिगोती हूँ, दो तक घंटा तो मस्ट भिगोती हूँ, ताकि दाल जो है ना अंदर तक जो है ना गल जाए और मज़े का फ्लेवर आता है भिगोने से। आप जितना देर तक भिगोएंगे ना दाल का फ्लेवर बहुत मज़े का आता है। तो बस यहाँ पे मैंने प्याज ले ली है दो मीडियम साइज़ की, इसको बारीक चॉप कर लिया है। बाकी हरी मिर्च ऐड कर दी, हरा धनिया पुदीना ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे बस ये मसाला रेडी कर लूँगी। अच्छा, गरम मसाला मैं पिसा हुआ ऐड करती हूँ, मैं साबुत मतलब ऐड नहीं करती हूँ। साबुत पीसने में बड़ा मसला होता है, फिर मुंह में आता है, बच्चे बड़ा तंग करते हैं, हर चीज़ निकाल निकाल के फेंकते हैं। तो मैं इसलिए गरम मसाला पिसा हुआ ही ऐड करती हूँ ताकि एक अच्छा सा मज़े का फ्लेवर भी आ जाए, स्ट्रॉन्ग सा, और इस और जो है ना मुँह में भी ना आए मतलब मसाला, ये गरम मसाला। अक्सर ऐसा होता है लौंगे वगैरह ना पिसती नहीं है सिल पर। अच्छा, मैं मसाला जो है ना कबाबों का सिल पे पीसती हूँ, कोफ्तों का भी सिल पे ही पीसती हूँ, मेरे पास चॉपर नहीं है ना इसलिए। तो बस यहाँ पे मैं बना रही थी जी लौकी का शोरबा बना रही थी, क्योंकि रात में मैंने जो लौकी का शोरबा बनाया था ना बच्चों को इतना ज़्यादा पसंद आया, तो बच्चों ने मुझे मुझसे यही फरमाइश करी थी कि मम्मा रात दूसरे दिन में ना हमें यही वाला सालन बना के दीजिएगा। तो बस यहाँ पे जो है ना मैंने बच्चों को वही सिंपल सा बस सालन बना दिया था। इसकी रेसिपी मैं पिछले व्लॉग में शेयर कर चुकी हूँ। बाकी यहाँ पे जी हो रही थी कबाब की तैयारी। तो यहाँ मैंने जो है इसके अंदर एक अंडा भी ऐड कर दिया है, क्योंकि मैं अंडा जो है ना इसी में ऐड कर देती हूँ। तब मैं उस टाइम जब कबाब फ्राई करते हैं, जब बाज़ लोग ना बाद में ऐड करते हैं, लेकिन मुझे जो है ना पता नहीं कि उस टाइम अंडे का फ्लेवर मज़े का नहीं लगता। अगर हम अंडा मतलब उसी टाइम लगाएंगे ना तो एक कबाब वाला जो फ्लेवर होता है ना, कबाब का जायका ख़त्म हो जाएगा टोटली, एक अंडे का ही टेस्ट आ रहा होता है तकरीबन। तो इसलिए मैं अंडा जो है ना इस टाइम मिक्स कर देती हूँ और कबाब बना के रख देती हूँ। तो ये होता है कि कबाब का एक बहुत मज़े का फ्लेवर निकल कर आता है। अच्छा, यहाँ मैंने एक चम्मच टिक्का मसाले का ऐड किया था शान का, क्योंकि इससे जो है ना बहुत मज़े का बारबेक्यू फ्लेवर आता है। ज़्यादा ऐड नहीं किया, एक चम्मच ही ऐड करती हूँ मैं, क्योंकि मुझे ना एक मज़े का चंगी सा फ्लेवर चाहिए होता है, चटपटा सा। तो बस यहाँ पर जो है ना एक चम्मच ही ऐड किया था मैंने। अब यहाँ पे मैं टिक्कियाँ बना के रख दूँगी छोटी छोटी सी, मतलब जितने मुझे कबाब बनाने हैं। तो माशाल्लाह देखें एक पाव मैंने कीमा, सॉरी एक पाव मैंने वो गोश्त लिया था, तो एक पाव ही मैंने इसके अंदर दाल ली थी। तो जी आ जाते हैं जी कबाब, वो सॉरी आ जाते हैं जी खीरे की तरफ। खीरे के आज मैं आपको इतने ज़्यादा फ़वाइद बताने वाली हूँ कि ना आज से ही आपने जो है ना अपने घर में फ्रिज से भर देना है खीरे से। तो खीरा जो है ना बस आप खाएंगे ना तो आपको बस खुद ही आपके आपको इसके बेनिफिट्स नज़र आने शुरू हो जाएंगे। खीरा रोज़ाना खाकर आप सेहत के ये इंतहाई संगीन मसाइल फ़ौरी हल कर सकते हैं। तो मसाइल मैं आपको बता देती हूँ क्या है। खीरे के इस्तेमाल से तेज़ाबियत अल्सर से बचाव मुमकिन है। जापान में की गई तहकीक के मुताबिक खीरे में ऐसे विटामिन पाए जाते हैं जो मैदे की जलन, तेज़ाबियत और अल्सर से बचाते हैं। खीरे में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और कैल्शियम का एक ख़ास तनासुब मौजूद होता है, जिसकी वजह से मैदे में जाने वाली गैर हाजिम शुदा ग़िज़ा और तेज़ाबियत वाले अज्जा आसानी से तहलील हो जाते हैं और अल्सर से भी बचाते हैं। निहार मुँह एक गिलास खीरे का जूस पीना न सिर्फ क़ुव्वत बख्श है बल्कि मोटापे को काबू करने में भी बहुत मदद देता है।
खीरे में पानी की मिकदार ज़्यादा होती है, जिससे जिस्म में पानी की मिकदार बराबर रहती है, यानी कि पानी की मिकदार कम नहीं होती है, पानी की कमी नहीं होती है। अगर हम रोल डेली रोज़ाना एक खीरा खाएंगे ना तो हमारे जिस्म में पानी की कभी भी कमी नहीं होगी। तो इसलिए जो है ना खीरा हमें अपनी डाइट में ज़रूर ऐड करना चाहिए। इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। इसमें विटामिन की बड़ी मिकदार पाई जाती है जो ना सिर्फ दिमागी कारकर्दगी में तवाज़ुन पैदा करती है बल्कि इसका बाकायदा इस्तेमाल ज़हनी तना तनाव की वजह से भी जिस्म पर मुनफ़ी असरात भी मुरत्तब नहीं होते हैं। ये हमें ज़हनी टेंशन से भी बचाता है। खीरा ठंडा होता है, इसकी तासीर ठंडी होती है, ये हमारे मैदे को ठंडा रखता है और मैदे की तेज़ाबियत नहीं होने देता है, हमें अल्सर से बचाता है। अगर किसी को कोई भी अल्सर का प्रॉब्लम है तो वो खीरे का लाज़मी इस्तेमाल करें। एक खीरा दोपहर के खाने में लें, एक खीरा रात के खाने में अपने ज़रूर ऐड करें। खीरा ना सिर्फ हमें जिस्मानी बीमारियों से बचाता है बल्कि हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। खीरे से बीमारियां दूर होती हैं। खीरा कब्ज़ का बेहतरीन घरेलू इलाज है। खीरे की जिल्द खीरा जिल्द को चमकदार और तरोताज़ा बनाता है। खीरा आपके मुदाफ़ाती निज़ाम का दिफा करता है। खीरा बालों को मज़बूत और सेहतमंद बनाता है। इतने सारे बेनिफिट्स मैंने आपको आज खीरे के बताए हैं ना, तो मतलब मेरे पास इतने सारे बेनिफिट्स हैं और मैंने ख़ुद सर्च करा है ये बात, क्योंकि खीरे के तो बस आपको जितने भी फ़ायदे बता दूँ ना, मेरी वीडियो एक घंटे की भी होगी ना वो भी कम पड़ जाएगी, क्योंकि इतने ज़्यादा इसके फ़वाइद हैं ना कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। खीरा आपको छाती के सरतान से बचाता है। खीरा ब्लड प्रेशर शुगर को कंट्रोल रखता है। जब भी जब भी खीरे को देखें ना तो अल्लाह का शुक्र अदा ज़रूर किया करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने खीरे के अंदर हमारी तमाम बीमारियों का जो है ना हल रखा हुआ है। क्योंकि खीरा दिल की धड़कन, जिगर की गर्मी और इसके अलावा जो हाथ पाँव की जलन, यूरिन का जल्दी आना या बार बार आना या कम मिकदार में आना, इन सब का हल खीरे में मौजूद है। इस अल्लाह ना अल्लाह ना करे, खुदा खुदा ना खास्ता किसी को ये प्रॉब्लम्स हैं जैसे पेशाब का जल्दी जल्दी आना या ना आना या रुक के आना या कम कम आना, तो वो दो से चार खीरे रोज़ाना डेली अपनी डाइट में शामिल करें। इससे उनको बहुत अफाका होगा। गर्मी की वजह से भी मुंह पक जाता है तो खीरे की खीरे की जो झाग होती है ना उसको तीन चार बार लगाने से जो है ना मुंह काफ़ी बेहतर हो जाता है। इतने सारे बेनिफिट्स मैंने आपको बताए हैं। अगर डार्क सर्कल्स हो रहे हैं तो आप रोज़ाना जो है दोपहर के टाइम अपनी आइज़ के नीचे जो है खीरा रख लें। रोज़ाना आप दो इसके दो मतलब पीस रखेंगे भी ना तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपका होगा, आपके डार्क सर्कल्स ख़त्म होंगे। इसके अलावा जो है अगर आप लोग चाहते हैं कि आपका चेहरे पे फ्रेशनेस आ जाए तो आप जो है ना खीरे का हल्का सा ना हल्क ले वो खीरे लेकर और जो ना हल्का हल्का सा अपनी स्किन पर जो है ना उसको रब करें, तो इससे आपका चेहरा तरोताज़ा हो जाएगा, आपको ठंडक मिलेगी। और काफ़ी सारे जो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स होते हैं ना ये खीरे से तैयार किए जाते हैं। तो ये मतलब फेशियल तकरीबन कुकम्बर फेशियल होता है, ये मास्क होते हैं, ये तकरीबन खीरे से तैयार किए जाते हैं। खीरे में ऐसे विटामिन, ऐसी कैल्शियम, ऐसे मिनरल्स मौजूद होते हैं जो हमारी स्किन को भी अच्छा रखते हैं, हमारी बॉडी को भी अच्छा रखते हैं, हेल्थ रखते हैं, हेल्थी रखते हैं। तो जी इतने ज़्यादा मैंने आपको बेनिफिट्स बताए हैं, इंशाल्लाह आपको ज़रूर ज़रूर पसंद आएंगे और आपके लिए सारे बेनिफिट्स बहुत अच्छे हैं। तो जी यहाँ पे जो है ना बस मैं।
बना रही थी, कबाब फ्राई कर रही थी, रात का टाइम हो गया था तो जी कबाब फ्राई कर रही थी। और कबाब जो है हम लोग को कड़क कड़क थोड़े से ना क्रिस्पी खाना पसंद है, तो यहाँ पे मैं थोड़े से ज़्यादा फ्राई करती हूँ। अगर आप लोग जैसा चाहे आप लोग फ्राई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ मैंने रायता बना लिया है और खीरा कट कर लिया है, रोटियाँ भी मैंने बना ली हैं। अच्छा कबाब जो होते हैं ना, मतलब मैं कभी खीर पराठे बना लेती हूँ, कभी रोटियाँ बना लेती हूँ और और इसके अलावा जो ना कभी मैं बच्चों को बर्गर्स भी बना देती हूँ। तो मतलब इतने बनाती हूँ कबाब में कि जैसे ना आराम से हमारे दस दिन तक चल जाए, क्योंकि बच्चे सब्जियाँ खाने में बड़े नखरे करते हैं, बहुत तंग करते हैं। और कबाब जो होते हैं ना, एक वाइड ऐसी चीज़ें बच्चे शौक़ से खा लेते हैं। बर्गर की सूरत में भी उनको अच्छे लगते हैं, कबाब पराठे की सूरत में भी अच्छे लगते हैं। तो जी यहाँ पर जो कबाब फ्राई हो गए थे वो मैंने उनको साइड में कर दिए थे। बाकी यहाँ पर मैंने मज़ीद कबाब जो मतलब जितने और फ्राई करने थे वो मैंने वो भी कर लिए थे। तो इस तरह से जी हमारा रात का खाना रेडी हो गया था। और गैस आजकल बिल्कुल नहीं आ रहा है, सारा सारा दिन गैस नहीं होता है, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो जी यहाँ पे रात का डिनर चल रहा था, तो बस मैंने थोड़ी सी भिंडी भी गर्म कर ली थी, थोड़ा सा जो लौकी का शोरबा दोपहर में बनाया था वो भी गर्म कर लिया था, कबाब थे और बाकी ये हमारा खाना हो रहा था। तो जी आज की वीडियो मेरी यहीं तक थी। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आगे शेयर भी कर दीजिएगा। और एक दिन पहले जो मैंने गाजर का हलवा बनाया था ना, ये मैंने आज खाया है, क्योंकि मैंने एक दिन वो जब बनाया था जब दिल ही नहीं कर रहा था खाने को, तो बस अभी मैंने फिर इसको ना गर्म करा रात में ग्यारह बजे के टाइम और फिर इंजॉय किया। तो जी खैर बहुत मज़े का बना था। और जो है ना बस आप लोग भी बनाएं, ट्राई करें मेरी रेसिपी से, मेरी रेसिपी से ट्राई करें, आप लोग को भी इंशाल्लाह बहुत मज़ा आने वाला है। और यहाँ पे हमारी लाइट गई हुई है तो हमने ये सोलर सिस्टम लगवाया हुआ है। ये लाइट बहुत अच्छी है, काफ़ी अच्छी तक काफ़ी अच्छी रोशनी आ जाती है इससे। तो जी आप लोगों के घर में भी नहीं है तो आप लोग भी लगवाएं, कोई महंगी नहीं है, सस्ती लाइट है, सौ रुपये की एक लाइट मिलती है। तो खैर लाइट भी लगवाएं और ज़िंदगी को रोशन बनाएं। तो जी आज की वीडियो मेरी यहीं तक थी और इसके अलावा अल्लाह हाफिज़।